गुड मॉर्निंग दोस्तों आज का व्लॉग मैं इस रूम के कोले में खड़ा होके क्यूं कर रहा हूं यही आप लोग सोच रहूंगे इस वक्त मैं मेरे रूम के खिरकी के सामने खड़ा हूं जैसी कि आप देख पारें कोई वीडियो बनाता है तो वो वीडियो को अच्छा क्वालिटी बनाने के लिए लाइट एक बहुत ही इंपोर्टेन्ट रोल निभाता है ज्यादा तर हम लोग वीडियो बनाने के लिए नेचुरल लाइट का इस्तेमाल करते हैं और जब कभी ये नेचुरल रिसोर्स हम लोग को नहीं मिलता है तब हम लोग लाइट यूज़ करते हैं जी हाँ दोस्तों आज का मेरा ट्रोफिक ये चीज के उपर है तीन गैज़ेट का हम लोग अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं दिजिट्रक का ट्रैवल चार्जर है ये इसके फेटर्स है क्विक चार्ज आटो काट एंड वर्ल्डवाइट वोल्टेज मॉडल नमबर इसका है दी यू सी डबल ओ सिक्स डिजिट्रक के ट्रैवल चार्जर का स्पेसिफिकेशन्स है इन्पूट का एसी हंड़ेट से टू फॉर्टी वोल्ट मैक्स वान फिप्टी एमे और आउट्पूट है डिसी 4.2 बाइट पन फॉर वोल्ट मैक्स शिक्संड़ एमे मैक्सिमम डिटल प्राइज है रुपेश 6.95 इंक्लूटिग ओल टैकस अभी हम लोग चार्जर को दोस्तों बॉक्स में से निकाल लेते हैं और जैसे के आप लोग देख सकते हैं छार्जर वाइट कलर का दिया हुआ है हम लोग बॉक्स को अभी साइड में करके चार्जर के यह डिजी रेक का है वाइट है इसका कलर और काफी प्रिमियम कॉलिटी का दिख रहा है इसको हाथ में लेने से महसूस होता है इसका वायर काफी लंबा है और यह रिमूवेबल है यह टू पिन ब्रास मेल फीमेल सौकिट के साथ आता है चारजर कनेक्टिंग पॉइंट आप Are helping if this पेज़ का आप लोग स्क्रिंशोट लेके इसको डिटेल्स में पर्शकते संर्दनर क्या लिखा हुआ है मैं इतना डिटेल्स में नहीं जाओंगा अभी यह जो चार्जर है इसको वी हम लोग 2 पाट में फिर कॉनवर्ट कर सकते है यह इसका second part है जिसमें आप camcorder का battery भी आप इसमें charge कर सकते हैं उसका भी facility दिया हुआ है यह जो battery है आप लोग के सामने यह Digitech brand का है यह professional battery है और इसके कुछ specifications है quick charge, no memory effect and extra long life of the battery नीचे में website दिया हुआ है आप लोग check-in कर लिजिए अभी हम लोग box को खुलके battery को हम लोग निकाल लेंगे यह वो battery है आप लोग देख लिजिए अगर आपको इस प्रेसिक पर रहा है तो screenshot ले सकते हैं आप लोग मैंने zoom कर लिया है LED लाइट का box कुछ इस तरह का दिखता है दोस्तों यहां पर proportional LED वीडियो सब्सक्राइब कीजिए अगर आप मेरे चैनल में नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस चीज़ों से हमें बहुत मोटिवीशन और हेल्प मिलती हैं और आप लोग मेरे साथ जुरिये कॉमेंट के दवारा शॉट ले लीजिए अभी हम लोग box को खोल लेते हैं और फिर हम लोग का जो light है उसको हम लोग निकाल लेते हैं आप लोग देख पा रहे हैं इस वक्त जो light आता है इस box में वो काफी अच्छा packaging के साथ में आता है और यह light के अंदर में इसके साथ और भी काफी कुछ attachments दिये हुए हम लोग देख लेंगे किया है सबसे पहले आता है एक हम लोग का hot shoe connect करने के लिए इसको उसके बाद एक manual आता है और इस package के अंदर वो light है यह hot shoe भी काफी premium quality का दिया है इन लोग ने इसका clamp steel का है और इसका full body metal का है पीछे से यह light कुछ इस तरह का दिखता है डिजी टेक का branding मिल जाएगा पुश बटन है यह battery को eject करने के लिए साइड में और information आप लोग देख सकते है बैटरी चेक का यहाँ पर LED इंडिकेटर दिया हुआ है on off का switch दिया हुआ है नीचे 32 00 K और उपर 56 00 K यह mention किया हुआ है सामनी के तरफ से अगर हम लोग बात करें इसका तो आप देख सकते हैं यहाँ पर dual tone का LED है एक warm light और एक white का इसका उपर का हम लोग frame खोल रहे हैं इस वक्त ताकि इसका जो actual light है वो हम लोग देख पाए यह frame काफी अच्छा है अभी बाकी सब चीजों को छोड़के हम लोग light को उपर focus करेंगे आप लोग देख सकते हैं इसका look काफी professional look है इसका और अभी इसको हम लोग assemble करेंगे और test करेंगे assemble करने के लिए हम लोग इसके back side में जाएंगे और यह battery को इसके साथ connect करेंगे इसको connect करने के लिए battery का यह दो brass female point जो है इसको हम लोग को इस light का male point के साथ connect करना पड़ेगा यह switch को press करने के यह switch ejector switch है इसको हम लोग कैसे connect करते हैं आप लोग देख लीजिए सबसे पहले हम लोग को ejector switch प्रेस करना है उसके बैटरी को इस given point में प्रेस करके lock करना है अभी हम लोग इसको on करके देखेंगे इसका light का quality देखेंगा इसको on करने से यहां का बैटरी चेक का चारों इंडिकेटर जल रहा है क्योंकि इसका बैटरी अभी फुल चार्जड है डाक रूम में अभी light टेस्ट हो रहा इसका power का आप देख सकते यह है इसका white light in full power 5600K और यह है इसका warm light का फुल पावर जो की है आपका 3600K यह है हम लोग का white LED 5600K का full power में और अभी warm light अपने फुल पावर में जो की 3200K है